हालो फ्रेंद्स मैं हूँ चेतना औरकिट्स लानिंग फान में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं डेटा हैं लिंग के बारे में यह क्लास वन का चेप्टर है तो सबसे पहले हम इसकी जो डेफिनेशन है उसको डिसकस कर लेते हैं जो इन्फर्मोशन होती है जिसे हम क्लेक्ट करते हैं किसी भी चीज के बारे में यानि कि कोई भी चीज है जैसे बॉल हैं कितनी बॉल्स हैं बचो लंच बॉक्स हैं कितने लंच बॉक्स हैं उनके बारे में इन्फर्मेशन इखटी करना कोई भी डाटा है उसके बारे में इन called data handling जब हम उसको collect कर लेते हैं तो उसको कहा जाता है data handling तो चलिए इसे related कुछ exercise हम लोग देख लेते हैं तो यहाँ पे हमने कुछ shapes बनाई हुई हैं जैसे यह है square circle, triangle और rectangle तो यह four shapes हमने यहाँ पे काफी सारी बनाई हुई हैं और नीचे हमने यहाँ पे options दियो हैं color all square in red color all circle in yellow color all triangle in blue और color all rectangle in green तो यहाँ पे जो shapes दे रखें उनको हमने color दे रखें हैं तो हमारे को उनको पहले color करना है तो जैसे यहाँ पे square है वो हमें सारे करने है red color के तो square को हम यहाँ पे बच्चों से इस तरीके से red color करवा देंगे two तो two हमारे पास हो गए square और circle हमारा है yellow color का तो हम इसको yellow color कर देंगे और जो triangle है हमारा वो है blue color का यह हो गए और green हमारा है rectangle तो green से हम rectangle करेंगे properly भरवाईएगा तो अब यहाँ पे कुछ questions है उसको हम देख लेते हैं how many square are there यहाँ पे कितने square है तो बच्चे को देखना है square में है red color का तो one and two तो बच्चे को यहाँ पे लिखना होगा two और चाहे तो बच्चे इसमें red color भी आप करवा सकते हैं how many circles are there तो circle कितने है one, two, three and four next है हमारा how many rectangle are there rectangle कितने है one, two, three तो rectangle हो गए हमारे three and triangles कितने पूछे है one, two, three, four तो triangle हो गए हमारे four अब एक और question है यहाँ पे how many circle and rectangle are there तो circle कितने थे हमारे यहाँ पे हम इधर देख लेंगे चाहे यहाँ इधर देख लेंगे तो circle थे हमारे one, two, three, four four हमारे हो गए circle और rectangle हमारे थे three next है how many triangle and square are there तो triangle हमारे है four और square है हमारे two तो इस तरीके कि जो आप एक sheet है बच्चे को समझाने के लिए बता सकते हैं data handling का मतलब होता है जितने भी pictures यहाँ पे दी गई हैं उसमें से एक proper data को collect करना और फिर उसको लिखना next है हमारे यहाँ पे हमने fruits बनाए होए हैं और यहाँ पे है numbers और questions हमारे हैं how many apples and mangoes are there in all यहाँ पे apple कितने हैं और mangoes कितने हैं तो apple लिखने हैं यहाँ पे और mangoes लिखने यहाँ पे तो पहले हम count करवाएंगे बच्चे से apple 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो हमारे apple हो गए 6 और mangoes पूछे हैं तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 data handling का जो मतलब होता है basically यही होता है कि चीज़ों को collect करके आपको बच्चे से count करवाके उसको write down करना है एक चीज़ पुछी है तो एक को आप count करवाएंगे total जितना भी सारी चीज़े हैं उसमें से और अगर दो चीज़े पुछी हैं तीन चीज़े पुछी हैं तो पूरे data में से उसको collect करके आपको लिखवाना है next है हमारा what is the total number of grapes and orange तो grapes कितने हैं यहाँ पे इनको रहा count कर लेंगे तो apple है हमारे one two three four five six apple हो गए हमारे six mango हो गए one two three four five six seven mango हो गए हमारे seven four हमारे grapes हो गए और three हमारे oranges हो गए तो उन्होंने पुछा maximum कौन सा fruit है हमारे पास maximum हमारे पास है mango तो हमारा हो गया mango ठीके बच्चों next आगया हमारा right the total number of fruits total कितने हो गए तो बच्चे से आपको इसको total करवाना है तो कैसे करवाएंगे six seven four and three आप इस तरीके से करवा सकते हैं number line की थूँ आप बच्चे से करवा सकते हैं तो six plus seven हो गया हमारा 13 13 plus seven four plus three seven होता है न बच्चों four five six seven तो यहां पे आगया seven अब आप बच्चे से इसको काउंट करवा सकते हैं तो seven plus three ten one उपर कैरी पे चला गया और one plus one हो गया हमारा two तो total number of fruits हमारे पास कितने हैं twenty which fruit do we have minimum in number सबसे कम number पे हमारा कौन सा fruit है three orange o r a n g e orange next exercise हम देख लेते हैं यहां पे एक नाम दिया है रोहन रोहन एक boy है was asked to name his cousins he wrote their name जो रोहन है उससे उसके cousins के नाम पुछे गए हैं तो उसने यहां पे लिखे हैं let us find out how many letters each name her name में कितने letters हैं हमें उनको count करके यहां पे write down करना है तो पहला नाम है a n m o l anmol कितने numbers हैं इसमें letters है 1 2 3 4 5 तो अनmol में हो गए 5 letters इसी तरीके से r a d h a राधा राधा में कितने हैं 1 2 3 4 5 इसमें हो गए 5 letters इस तरीके साब बना के दे सकते हैं ram ram में हैं हमारे 3 letters पूरवी में हो गए हमारे 6 letters ठीक है तो यह complete करने के बाद हम questions करेंगे how many name have 5 letters तो 5 letter के कितने हो गए 1 2 3 तो यहाँ पे हम write on कर देंगे 3 next question है how many total a are there in all the names जितने भी यहाँ पे name दिये गए हैं इस तरफ में इसमें कितने a हैं उन्हें हमें count करना है तो 1 2 3 इसमें कोई नहीं है 4 और इसमें भी कोई नहीं है तो total हमारे पास a हो गए 4 how many names have 3 letters कौन कितने name है जिसमें 3 letters हैं तो only ram में है तो हो गया हमारा 1 next है how many total n are there in all the names n कितने है तो यहाँ पे 1 इसमें नहीं है 2 इसमें भी नहीं है और इसमें भी नहीं है तो हमारे n हो गए 2 how many total o's are in all the names o कितने है वो सर्च करने है तो 1 2 3 and 4 o हमारे है 4 तो इस तरह की जो नहीं है आप worksheet अपने बच्चे को बना के दीजिए data handling के लिए बहुत ही easy है बहुत ही simple है बहुत ही असानी से बच्चों को समझ में आ जाती है तो यहाँ पे हमने एक picture draw की है तो यहाँ पे कुछ objects बनाए गए है एक tree के अंदर और यहाँ हमें कुछ questions दे गए है number of balls तो यहाँ पे कौन-कौन से है ball, star, bell and gifts दे रखे हैं क्योंकि यह Christmas tree है तो यहाँ पे है balls कितनी है तो balls को हमें count करना है 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो हमारी balls हो गई 6 number of bells bells कितनी है 1, 2, 3, 4, 5, 6 bell भी हमारी 6 है उसके बाद है number of stars तो star कितने है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 star हो गए हमारे 7 और gift हमारे कितने है तो gift हो गए हमारे 5 which item is maximum in number तो सबसे ज़्यादा कौन से है star है हमारे तो यहाँ पे लिखना है हमें star star और सबसे कम कौन से है हमारे gift है तो यहाँ पे हम लिखेंगे gift तो यह बहुत सिंपल सी एक work sheet मैंने आप लोगों के लिए तैयार की है आशा करती हूँ यह आपको पसंद आई होगी thank you so much thanks for watching तो झाएजे पार करती है